हेलो फ्रेंड्स, आज इस ट्यूटोरियल में अपन Science की बात करते हैं। Science एक ऐसा सब्जेक्ट हो चुका है आजकल एग्ज़ाम में जहाँ पर टेन क्वेश्चन किसी भी एग्ज़ाम में ये कवर करता है। तो Science में तीन पार्ट हैं, बायोलॉजी, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स। तो अपन बायोलॉजी के फर्स्ट फेज़ की बात करते हैं, जिसमें आज अपन स्टडी करेंगे Blood के बारे में। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। ये इसमें मैंने कुछ मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करे हैं इस छोटे से लेक्चर के अंदर, जहां पर आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट है कि आपको इसके अंदर से क्वेश्चंस एग्जाम में फेस होगा और आप आराम से उसको बिल्कुल अच्छे से सही क्लिक करेंगे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं फटाफट। Blood की बात करते हैं। मनुष्य शरीर में पाँच से छः लीटर Blood उपस्थित होता है। Blood का काम क्या होता है? ऑक्सीजन का शरीर में प्रवाह करना, इधर से उधर ऑक्सीजन बॉडी में प्रवाहित करता है Blood. Seven percent of body weight blood होता है। इसकी पीएच वैल्यू जो होती है वो सेवन पॉइंट फोर होती है। यह एक दुर्बल क्षारीय है, इसे संयोजी ऊतक, ऊतक भी बोलते हैं और संवहनी ऊतक का प्रकार है। रक्त के संगठन की बात करते हैं कि रक्त किन किन चीज़ों से मिलकर बना होता है। रक्त जो मिलकर बना होता है उससे वो होता है सबसे पहला प्लाज्मा और रक्त कोशिकाएं। रक्त कोशिकाओं को सेल्स भी बोलते हैं। जो प्लाज्मा होता है, याद रखिएगा दोस्तों, एक तरल फॉर्म में होता है, लिक्विड फॉर्म में होता है, जो कि पचपन परसेंट होता है ये रक्त में। और जो रक्त कोशिकाएं होती हैं वो पैंतालीस परसेंट होती हैं रक्त में। जो सेल्स होते हैं वो पैंतालीस परसेंट होते हैं। ठीक है दोस्तों, प्लाज्मा जो होता है वो पीले कलर का होता है। ठीक है दोस्तों, फाइब्रिनोजिन प्रोटीन जो होता है रक्त के थक्का जमने में मदद करता है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है फ्रेंड्स, रक्त कोशिकाओं की बात करते हैं अपन, तो जो सेल्स होते हैं उनके भी तीन प्रकार होते हैं। क्या-क्या होते हैं दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ। आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। अगर इनको अपन सबसे ज़्यादा जो सेल्स होते हैं, ठीक है दोस्तों, वो कौन-कौन से होते हैं? आरबीसी सबसे ज़्यादा होगा, फिर प्लेटलेट्स होते हैं, फिर डब्ल्यूबीसी होता है। डब्ल्यूबीसी सबसे कम होता है। ओके फ्रेंड्स, आरबीसी को हिंदी में लाल रक्त कणिकाएं बोलते हैं। ये नाइन्टी परसेंट होता है अपने सेल्स में, नाइन्टी परसेंट ये कवर करता है। फ्रेंड्स अब बात करते हैं सेपरेट सेपरेट अपन एक एक चीज़ को डिस्कस कर लेते हैं। आरबीसी की बात करते हैं तो नाइन्टी परसेंट ये रक्त में होता है। इसकी जो लाइफ होती है वो एक सौ बीस दिन समथिंग होती है। मरने की जगह जहाँ पर ये जाके मर जाती है ये कोशिकाएं, वो होती है लीवर, यकृत। ठीक है दोस्तों, मलेरिया होने पर प्लीहा प्रभावित होता है। ब्लड बैंक ऑफ बॉडी प्लीहा को बोलते हैं, ध्यान रखिएगा दोस्तों। <clears throat> जो आरबीसी जो होता है उसका निर्माण कहाँ पर होता है, आरबीसी का बनती कहाँ पर है? अस्थिमज्जा में इसका निर्माण होता है और जो इसकी मरने की जगह होती है वो होती है लीवर, ध्यान रखिएगा दोस्तों। आरबीसी का कब्रिस्तान किसे बोलते हैं, जनरली क्वेश्चन पूछा जाता है, उसको बोलते हैं प्लीहा को। ओके फ्रेंड्स, अब बात करते हैं अपन वर्क ऑफ आरबीसी, इसके काम क्या-क्या होते हैं। मेन इसका काम होता है ऑक्सीजन का परिवहन करता है। आरबीसी में हीमोग्लोबिन पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। जब ये हीमोग्लोबिन एचबी, जब ये जो कि एचबी जो होता है हीमोग्लोबिन, ये बैंगनी कलर का होता है, ठीक है फ्रेंड्स। ये जो होता है ये ऑक्सीजन के साथ मिलता है तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनता है, ठीक है फ्रेंड्स। ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन जो होता है कोशिकाओं में जाता है, वहाँ O2 अलग हो जाती है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। रक्त का कलर जो होता है वो लाल होता है हीमोग्लोबिन के कारण, इसी हीमोग्लोबिन के कारण रक्त का रंग जो होता है वो लाल होता है। आरबीसी से होने वाली बीमारियों की बात करते हैं तो एनीमिया इससे बीमारी होते हैं, अरक्तता जिसको बोलते हैं, ठीक है, जॉन्डिस बोलते हैं, पीलिया, ये आरबीसी से होने वाली बीमारियां होती हैं। फ्रेंड्स अब अपन डब्ल्यूबीसी की बात करते हैं। डब्ल्यूबीसी जो होता है वो कलरलेस होता है, ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कलरलेस होता है। श्वेत रक्त जो होता है इसे श्वेत रक्त कणिकाएं ध्यान रखिएगा बोलते हैं। सबसे कम संख्या में रक्त में डब्ल्यूबीसी होता है, तीन से चार दिन इनकी लाइफ होती है। साइज इनका बड़ा होता है, सबसे ज़्यादा साइज इनका डब्ल्यूबीसी का बड़ा होता है। इनका काम क्या होता है रक्त में? प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाना, इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाती हैं। अस्थिमज्जा बोन मेरो में ये बनती हैं, ध्यान रखिएगा। विटामिन ए डब्ल्यूबीसी को बढ़ाता है। ओके फ्रेंड्स, अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करते हैं अपन। एक लिम्फोसाइट और मोनोसाइट जो होती हैं, इन दोनों के बारे में जनरली क्वेश्चन पूछा जाता है। लिम्फोसाइट जो होता है डब्ल्यूबीसी में, वो सब, इनकी संख्या जो होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, बट साइज जो होती है वो कम होती है। मोनोसाइट्स जो होता है सबसे लंबी कोशिका होती है, largest cell of blood, very important question दोस्तों, सबसे लंबी कोशिका होती है मोनोसाइट्स। ओके फ्रेंड्स, मोनोसाइट्स जो होता है वो क्या फ़ायदा करता है? घाव भरने में, जो अपना घाव हो जाता है उसको भरने में मदद करता है। जबकि लिम्फोसाइट जो होता है वो श्वेत रक्त कणिकाएं जो बीमारियों से बचाती हैं अपने को। अब डब्ल्यूबीसी से होने वाली बीमारियां, डब्ल्यूबीसी की संख्या कम होने पर प्रतिरोधी क्षमता कम हो जाती है। पहला इसकी बीमारी कौन कौन सी है? एक तो एड्स होता है, एचआईवी वायरल के कारण होता है ये, एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ध्यान रखिएगा।
एड्स पता करने वाले टेस्ट कौन-कौन से होते हैं? एक एलिसा होता है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। एक दिसंबर को एड्स दिवस बनाया जाता है। नेशनल एड्स रिसर्च सेंटर जो है वो पुणे मुंबई में स्थित है। दूसरा, दूसरा बीमारी डब्ल्यूबीसी से क्या होती है? ल्यूकेमिया, इसको ब्लड कैंसर बोलते हैं। डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी जो होता है कि कमी के कारण ब्लड कैंसर होता है, डब्ल्यूबीसी की कमी के कारण, ध्यान रखिएगा। वर्ल्ड कैंसर डे कब मनाया जाता है? फोर्थ फरवरी को। अब अपन बात करते हैं प्लेटलेट्स की। इनकी संख्या जो होती है लगभग मान के चलिए आप चार लाख पचास हज़ार समथिंग से लेकर छः लाख तक जो होती है इनकी पर लीटर ये होना चाहिए ब्लड में। इसकी हेल्प क्या होती है दोस्तों, समझेगा थोड़ा सा, प्लेटलेट्स को थोड़ा सा ध्यान समझिएगा। ये क्या मदद करते हैं, अपना जो घाव हो जाता है उसके बाद जो खून निकलता है उस खून को रोकने के लिए ये जो होता है प्लेटलेट्स मदद करते हैं। प्लेटलेट्स की कमी से प्रोटोजोआ बीमारी होती है, मच्छरों के काटने से, ध्यान रखिएगा प्रोटोजोआ बीमारी होती है, यही क्वेश्चन पूछा जाता है। दूसरा, कैंसर का कारण भी बनता है प्लेटलेट्स। तो फ्रेंड्स ये कुछ ब्लड्स के रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स मैंने कवर करे थे, ठीक है फ्रेंड्स। आगे मैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलता हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. मैं आगे आगे अच्छे अच्छे वीडियो लेके आता रहूँगा। धन्यवाद।